हेलो एवरीवन, मैं ankitsingh path IAS academy में आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसा कि पिछले शनिवार को मैंने आपसे कहा था कि हम लोग हर शनिवार दो बजे लाइव आएंगे, तो मैं लाइव आ चुका हूं। टॉपिक वही है, बहुत सारे cg और vyapam के एग्ज़ाम्स हमारे सामने हैं, आगे भी बहुत सारे वन डे एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, तो उससे रिलेटेड हम लोग तैयारी स्टार्ट कर चुके हैं। लास्ट सैटरडे को हमने परसेंटेज पार्ट वन देखा था और आज का टॉपिक है percentage part two. Percentage part two, बहुत सारे परसेंटेज के टॉपिक होते हैं, जैसे परसेंटेज पार्ट वन आपने पढ़ा तो उससे रिलेटेड आज हम कुछ क्वेश्चन करेंगे। फिर profit and loss, simple interest, compound interest, सब इसी का पार्ट है, तो हम पूरा सीरीज़ देखने वाले हैं हर सैटरडे को दो बजे से। तो स्टार्ट करते हैं। एक बार फिर से मैं चीज़ें बता दूं नए स्टूडेंट्स के लिए, ये हमारा सिलेबस है जो CGPSC ने डिक्लेयर किया है और ये सिलेबस ऑलमोस्ट सभी वन डे एग्जामिनेशन के लिए वैलिड होता है, सभी एग्जाम में पूछता है, वो चाहे आप बैंकिंग या ssc. लेकिन मैं ssc cgl लेवल की चीज़ें यहाँ पर नहीं पढ़ाऊँगा, मैं vyapam लेवल की चीज़ें पढ़ाऊँगा, यानी आप C H S L, S S C या बैंकिंग क्लर्क ये सब की चीज़ों की तैयारी कर सकते हैं। मैंने उसी सिलेबस का ट्रांसलेशन फॉर्म दिखाया था। एक बार सारे टॉपिक हैं, हम लोग यहाँ पर हैं, हम लोग परसेंटेज पढ़ रहे हैं। आज परसेंटेज पार्ट टू है, तो परसेंटेज पार्ट वन था, ये परसेंटेज पार्ट टू है हमारे पास। और परसेंटेज पार्ट टू में क्या पढ़ने वाले हैं, पॉपुलेशन ग्रोथ या पॉपुलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन, पॉपुलेशन ग्रोथ या डिक्लाइन, बर्थ, डेथ रेट, ये सारे से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है। तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं कि क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, कैसे कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं। लेकिन मैं ये एक बार, बहुत सारे नए स्टूडेंट हैं जो पहली बार लाइव होंगे या फिर आप लोग स्टार्टिंग में देखोगे कि मैं क्या पढ़ाने वाला हूँ। लास्ट क्लास में बेसिक पढ़ाया था, आप चाहो तो अगर वीडियो देख रहे हो, लाइव नहीं हो तो परसेंटेज पार्ट वन देखने के बाद ही टू देखो। और मैं एक बार दिखा दे रहा हूँ कि कैसे कैसे क्वेश्चन हम लोग पढ़ने वाले हैं, फिर स्टार्ट करूँगा। हिंदी इंग्लिश दोनों में हमारे पास क्वेश्चंस होंगे, दोनों लैंग्वेज हम फॉलो करेंगे, हिंदी और इंग्लिश। ये देखो इस तरीके से क्वेश्चन रहेंगे हमारे, जन्म दर, मृत्यु दर, जनसंख्या वृद्धि दर से रिलेटेड, फिर ये पॉपुलेशन, जनसंख्या क्या थी, कैसे हो गई, कैसे बढ़ी, ये सारी चीज़ें, ठीक है। फ-, हम लोग फ्रैक्शन भी देखेंगे, फिर बच्चे थे, पुरुष थे, या फिर मैरिज, अ, कितने की गिरावट आई, ये एक परसेंट गिरावट वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, थोड़ा सा कैलकुलेशन आ जाता है। विवाहितों वाले क्वेश्चन, होमवर्क भी दूंगा आपको, रेट कंजम्पशन से रिलेटेड क्वेश्चन, यानी बहुत सारी चीज़ें मैं आपको, बहुत सारी वैरायटीज़ मिलने वाली है परसेंटेज से रिलेटेड। तो चलो हम लोग परसेंटेज स्टार्ट करते हैं। एक बार आप लोग, Priyanka Sinha, good afternoon, good afternoon everyone.
आ, मैं यूट्यूब का एक्सपीरियंस मेरा नहीं है, मैंने लाइव क्लास, ऑनलाइन क्लासेस, बहुत सारी क्लासेस ली हैं, but one to one connect करके जिनको मैं जानता हूँ, लेकिन प्रियंका जहाँ तक बहुत सारे स्टूडेंट हैं, मैं सबका नाम नहीं जानता, और यूट्यूब में कैसे कनेक्ट करना है, कब लाइव शेयर क्या करने वाला चीज़ें मुझे नहीं पता। धीरे धीरे एक्सपीरियंस ले लूँगा, क्योंकि ये सीरीज़ चलता ही रहेगा जब तक पूरा टॉपिक ख़त्म ना हो जाएगा, इसमें छः आठ महीने लगेंगे। तो एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए जिस व्हाट्सएप में या भी जो भी आप यूज़ करते हैं वहाँ के थ्रू, और चलो स्टार्ट करते हैं। कमेंट करते रहिए, जो डाउट आए क्लास में पूछते रहिए, तब हम दोनों या हम सब कनेक्ट रहेंगे। स्टार्ट करें। पहला क्वेश्चन हम लेते हैं। पहला क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन नहीं है, यहाँ पर मैंने कुछ चीज़ें डिस्क्राइब करी है कि birth rate, what is birth rate, the number of live births per thousand population per year. एक साल में एक हज़ार में कितने जीवित लोग बचे हैं, ठीक है। हिंदी में क्या कहते हैं, जन्म दर प्रति वर्ष प्रति हजार जनसंख्या पर जीवित जन्मों की संख्या। एक हज़ार जन्म लिए, उनमें से कुछ लोग मृत हो जाते हैं, तो जो बचे एक साल में मान लो एक लाख हुए तो एक हज़ार में कितने कितने होंगे, उस सबको हम उससे रिलेटेड चीज़ों को बर्थ रेट। अब यहाँ पे मैं ज़्यादा समझाऊंगा नहीं, सीधे क्वेश्चन की तरफ चलूँगा। मृत्यु दर का आप डेफिनेशन बस देख लीजिए, डेथ रेट होता क्या है, ये साइंस का पार्ट है, साइंस में आपको और अच्छे से समझाया जाएगा, लेकिन maths में टॉपिक दिया है इसलिए। The ratio of deaths to the population of a particular area और during a particular period of time usually calculated as the number of deaths per 1000 people per year. Same है कि कितने हज़ार लोग मरे किसी एक खास एरिया में। फिर ये इंपॉर्टेंट है, the rate of growth of population. ये क्या होता है, the population growth rate is the rate which the number of individuals in a population increase in a given time period expressed as fraction of the initial population. कि जितना इनिशियल पॉपुलेशन है, कैसे परसेंटेज चेक जो मैंने आपको सिखाया था उसी के थ्रू है कि percentage check initial percent population को डिनोमिनेटर बनाएंगे, जितना घटा बढ़ा उसको न्यूमरेटर बनाएंगे। हिंदी में भी दिया है, जनसंख्या वृद्धि दर वह दर है जिस पर एक निश्चित समय अवधि में जनसंख्या, समय या अवधि में जनसंख्या में व्यक्तियों की संख्या बढ़ जाती है, जिसे प्रारंभिक जनसंख्या के एक अंश के रूप में व्यक्त किया जाता है। कि Raipur है, पिछले साल एक लाख था और पिछले तीन महीना में अचानक से एक लाख पच्चीस हज़ार हो गया, पच्चीस हज़ार लोग बढ़ गए, तो पिछले के अकॉर्डिंग पच्चीस हज़ार कितना परसेंट है, यही है जनसंख्या वृद्धि दर। सीधे क्वेश्चन की तरफ रुख करते हैं। मुझे एक बार वो छोटा सा नोट्स देना था, एक ब्रीफ करना था, तो मैंने अब ब्रीफ कर दिया। क्वेश्चन हमारे पास क्या है, एक शहर की जनसंख्या दो लाख पच्चीस हज़ार है। यदि वार्षिक जन्म दर और मृत्यु दर, जन्म दर कितना है? 4.5% और मृत्यु दर है 2.5% है। तो दो वर्ष बाद शहर की जनसंख्या में वृद्धि की गणना की। The population of a city is this, if the annual birth rate and death rate are 4.5% and 2.5% respectively, calculate the increase in the population of the city after 2 year. Increase in population बोला है, परसेंटेज इंक्रीज नहीं बोला है। ओके, परसेंटेज इंक्रीज तो दे ही दिया है। तो कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे? मैं 15-16 क्वेश्चन लेकर आया हूँ और टारगेट है एक घंटे में फिनिश करने का, ज़्यादा भी लगता है तो हम लोग फिनिश करेंगे। अंत तक बस बने रहिए, बहुत कुछ सीख कर जाएंगे। चलो इसको कैसे सॉल्व करें, तो कई सारे मेथड्स हैं सॉल्व करने कि जन्म दर कितना है, वार्षिक जन्म दर 4% यानी बर्थ रेट और डेथ रेट, कि 4.5% लोगों का ये जन्म दर है, बर्थ रेट आपको डिस्क्राइब किया था, और डेथ रेट क्या है 2.5%। तो पॉपुलेशन इंक्रीज क्या हुआ, तो हम क्या कहेंगे कि increase in population is 4.5% minus 2.5% which is equals to 2%। तो 2% इंक्रीज हो रहा है, 2% इंक्रीज पर ईयर। क्या बोला है यहाँ पे, रिस्पेक्टली बोला एनुअल बोला था कि एनुअल बर्थ रेट ये है और एनुअल डेथ रेट ये है। अब इसमें हमने देखा कि 2% का डिफरेंस है, यानी कि साढ़े चार लोग जन्म लिए, साढ़े चार को 45 भी कह सकते हैं, और 25 लोग वो की मृत्यु हो गई, तो फाइनली 20 लोग अभी रह गए, तो ये 20 यानी 2% बढ़ गया। मैंने एक जस्ट एक एग्जाम्पल लिया, तो एक साल में 2% बढ़ रहा है। अब बोला है कि 2 साल में कितना बढ़ जाएगा जबकि इनिशियली ये है, तो कई सारे मेथड्स हैं इसके। जैसे ये है twenty two thousand, sorry, two lakhs twenty five thousand. अब एक साल में 2%, तो आप ऐसे निकाल सकते हो कि 2% 2,25,000 का कितना होगा, तो 2 डिजिट के बाद आप डेसिमल पुट कर दो, कितना होता है 2250। 2250 एक परसेंट हो गया। किसी भी नंबर में आपको मैंने सिखाया था, एक बार फिर से रिकैप कर रहा हूँ परसेंटेज फाइंड करना, क्योंकि इस पूरे चैप्टर में यही काम करेंगे। जैसे हमारे पास है 1000, 1000 का 1% कितना होगा, तो 1000 लिखेंगे और 2 डिजिट के बाद डेसिमल पुट कर देंगे, it means 10 is 1% of 1000। और जैसे हमारे पास है 2000, इसका हमें फाइंड करना है 10%, तो हम क्या करेंगे कि 2000 और इसमें 2 डिजिट के बाद डेसिमल पुट करेंगे, तो ये हो गया 20 इज 10% ऑफ 2000। तो किसी भी नंबर का हमें 10% फाइंड करना है तो 1 डिजिट के बाद डेसिमल, किसी भी नंबर, सॉरी सॉरी।
यहाँ पर ये वन डिजिट के बाद होगा। किसी भी नंबर का टेन परसेंट फाइंड करना है तो वन डिजिट के बाद डेसिमल, और वन परसेंट फाइंड करना है तो टू डिजिट के बाद। आप ऐसे भी कर सकते थे, ये कुछ गलत नहीं था कि अगर हमने टू थाउजेंड लिख दिया और ये दिया तो ये हो गया वन परसेंट, तो ten time of one percent is two hundred. ठीक है, कि वन परसेंट मिल जाएगा तो जितना चाहे उतना परसेंट हम फाइंड कर सकते हैं। ये चीज़ हम लोगों ने लास्ट क्लास में पढ़ रखा है, तो मैं ये मानते हुए पढ़ा रहा हूँ आपको कि हमने एक क्लास पढ़ ली है और सारे बेसिक कॉन्सेप्ट हमें पता है। चलो मैं बस कैलकुलेशन सिखाऊंगा, दो तीन तरीके से इसका कैलकुलेशन बताने जा रहा हूँ। आप लोग देखिए, एक बार शेयर ज़रूर कीजिए कि मैक्सिमम स्टूडेंट कनेक्ट हो सके। तो इसका टू परसेंट कितना हो जाएगा, ये है वन परसेंट, तो two percent is forty five hundred, one percent is forty five hundred. Okay, तो इसमें आप प्लस कर दोगे तो ये हो जाएगा zero zero five four and five nine and two and two. ये तो एक साल के बाद बढ़ी हुई जनसंख्या हो गई। फिर एक और साल के बाद बढ़ी हुई जनसंख्या का दो परसेंट बढ़ेगा, बस यही ध्यान रखना है, इसमें सक्सेसिव इंक्रीजमेंट इंक्रीमेंट होता है। फिर ये हो गया वन परसेंट, और वन परसेंट इसका डबल, तो इसका डबल करेंगे, फाइव टू ज़ा टेन कैरी वन, नाइन टू ज़ा eighteen and one, nineteen carry one, two two ज़ा four and one, five carrying nothing, two two ज़ा फोर। ये अब बढ़ी हुई जनसंख्या कितनी हो जाएगी, आप इसमें प्लस कर दो, या फिर एक बार पहले साल पैंतालीस सौ बढ़ा, दूसरे साल पैंतालीस सौ नब्बे बढ़ा, तो कुल बढ़ गया कितना, नाइन ज़ीरो नाइन ज़ीरो। तो पॉपुलेशन इंक्रीज नाइन थाउजेंड नाइन्टी, यानी ऑप्शन बी। आप इसको प्लस करते तो फिर से माइनस करना पड़ता, बात वही था। एक और मेथड बता रहा हूँ, ये दो परसेंट ही बढ़ रहा है ना एक साल में, कि इंक्रीमेंट रेट, रेट ऑफ कितना है two percent plus means increase, और टाइम कितना है टू ईयर। तो आप इस केस में आप टू ईयर में टोटल परसेंट इंक्रीमेंट आप एक सेकंड में फाइंड कर सकते हो, जो मैंने सिखाया था कि आप डेसिमल दो, डेसिमल के बाद टू डिजिट मस्ट है, टू टू ज़ा फोर मल्टीप्लाई कर दो, क्या करना है, जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट है मल्टीप्लाई कर दो फोर, और फोर के लिए क्या लिखोगे जीरो फोर, टू टू ज़ा फोर, फोर के लिए जीरो फोर, और पहले क्या लिखना है टू प्लस टू क्या होता है फोर, यानी फोर पॉइंट फोर परसेंट इंक्रीज होगा दो साल में। क्लियर है, फोर पॉइंट फोर परसेंट किसका, जो आपका पॉपुलेशन है। तो सिंपली twenty two five triple zero इसका फोर पॉइंट ज़ीरो फोर परसेंट आप फाइंड कर सकते हो। इस डेसिमल को हटाओ और एक बार और सौ ले लो, दो और एक तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल हो गया। अब इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, तो ये टू टू फाइव हमें क्या करना है, फोर ज़ीरो फोर से मल्टीप्लाई और डिवाइडेड बाई टेन है, ये ध्यान रखना। तो मल्टीप्लाई मैंने सिखाया था उर्दू तरीके हम कि फाइव फोर जा ट्वेंटी कैरी टू, ये ज़ीरो फोर टू ज़ा एट, तो एट एंड टू टेन कैरी वन, फिर फोर टू ज़ा एट, फाइव टू ज़ा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी एट और zero, twenty plus one, twenty nine के लिए नाइन कैरी टू, फिर टू ज़ीरो ज़ीरो, टू फोर ज़ा eight and two ten carry one, four to ज़ा एट एंड वन नाइन। हमारा क्या रिजल्ट आ गया, nine zero nine double zero divided by ten और ये कैंसिल, यानी nine zero nine zero is answer. तो कई सारे मेथड है कैलकुलेशन के, मुझे ये बेस्ट लगता है, आप इस तरीके से फाइंड कर सकते हो, वैसे भी जा सकते हो। ओके, हाँ, मैंने ये चीज़ इसलिए बताई कि अगर पूछता find the population growth in after two year, तो स्टूडेंट क्या कर देते कि two plus two four percent, four percent गलत हो जाता। अगर परसेंटेज ग्रोथ पूछता आफ्टर टू ईयर तो four point zero four percent answer होता। हर एंगल से चीज़ों को देखेंगे। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है द पॉपुलेशन इन अहमदाबाद, ये थोड़ा सा गड़बड़ है, यहाँ अहमदाबाद यहाँ रायपुर है, भाई इसको हम लोग रायपुर ले लेते हैं। The population in Raipur was 3000. It was increased by 4% in the first year and then it was decreased by 5% in the next year. What was the total population at the end of 2 year? कि दो साल के बाद क्या पॉपुलेशन होगा। सिंपल सा क्वेश्चन है कि रायपुर की जनसंख्या कितनी थी, तीस हज़ार। अब इस तीस हज़ार जनसंख्या पहले वर्ष में चार प्रतिशत की वृद्धि और फिर अगले वर्ष में पाँच प्रतिशत की कमी, तो दो वर्ष के अंत में कुल जनसंख्या कितनी है। बहुत ही सिंपल है, क्या करेंगे कि पहला साल आप इसको चार प्रतिशत बढ़ा दो और प्रतिशत एक प्रतिशत कितना हो गया तीन सौ, तो तीन सौ गुना चार यानी बारह सौ बढ़ गई जनसंख्या। अब बारह सौ इसमें जोड़ोगे तो क्या आएगा इकतीस हज़ार दो सौ। अब फिर इसमें से क्या करेंगे, पाँच प्रतिशत घटा देंगे, बढ़ी हुई जनसंख्या को घटाएंगे। अब स्टूडेंट क्या करने लगते हैं कि पाँच परसेंट घटा है, चार परसेंट बढ़ा है, तो एक परसेंट घटा देते हैं, वो गलत हो जाएगा। अब ये five percent, ten percent is three one two zero, so half of ten percent is तो पंद्रह सौ साठ, ये पंद्रह सौ साठ घट गया और ये चार परसेंट बढ़ रहा था। देखो ये लिखने का मेथड क्या है कि इसका हमने फोर परसेंट फाइंड करके नीचे लिखा, इसका हमने फाइव परसेंट फाइंड करके नीचे लिखा। अब पूछा क्या है, कुल जनसंख्या कितनी थी, इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट नहीं बोला, तो इसमें से हम इसको माइनस कर देंगे। तो पंद्रह सौ साठ माइनस करना है, तो देखो बारह सौ और पंद्रह सौ साठ, तीन सौ साठ, तो इसमें से तीस हज़ार में से तीन सौ साठ माइनस कर लेते हैं तो कितना बच जाएगा? उनतीस हज़ार। एक हज़ार में से तीन सौ साठ माइनस करेंगे तो कितना आएगा? छः सौ चालीस। तो हमें कैरी वाला झंझट से भी बच जाएंगे। ऑप्शन सी उनतीस हज़ार छः सौ चालीस, ये हमारा आंसर होगा। ओके, कितने लोग लाइव हैं अभी? यहाँ पर ही नहीं प्ले हो पा रहे। चलो ठीक है, जो भी लाइव है एक बार कुछ कमेंट करें या वीडियो को शेयर करते रहें। चलो स्टार्ट करते हैं अगला क्वेश्चन। हमारे पास एक और क्वेश्चन है। Every year the population in India grows at the rate of twenty percent. If the population in two thousand ten was fifty thousand, then what will be the population on India two thousand thirteen? दो हज़ार दस में जनसंख्या पचास हज़ार थी, तो दो हज़ार तेरह में जनसंख्या कितनी होगी? और प्रतिवर्ष जनसंख्या कितनी बढ़ रही है? बीस प्रतिशत बढ़ रही है। एक साल में बीस प्रतिशत, तो दस से तेरह तक कितना साल हुआ? तीन साल। देखो रेट ऑफ इंक्रीजिंग रेट आप ऐसे लिख लो, रेट परसेंट कितना है? ट्वेंटी। ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज कर रहा है। टाइम कितना है? तो टाइम है थ्री ईयर, दो हज़ार दस से तेरह तक। और जनसंख्या इनिशियली कितनी है? फिफ्टी थाउजेंड। तो तेरह में क्या होगी? तो आप क्या कर सकते हो, देखो फिफ्टी थाउजेंड, क्योंकि ये जो मैं मेथड आपको अभी भी बता रहा था, इस मेथड में ऐसे ऐसे आपको दो बार निकालना पड़ रहा है और घटाना पड़ रहा है, लेकिन कब? जब अलग अलग नंबर है। तो इसको और भी एक मेथड से आप बना सकते थे, जैसे तीस हज़ार और तीस हज़ार का एक सौ चार परसेंट, ठीक है, चार परसेंट इंक्रीज का मतलब एक सौ चार परसेंट हो गया। पहले हम सौ प्रतिशत था इसलिए, और फिर बढ़ी हुई जनसंख्या घटेगी पाँच परसेंट, तो कितना बचेगा? पंचानवे परसेंट। तो दो जीरो दो जीरो चार जीरो से चार जीरो गया, तो अब आपको तीन गुना एक सौ चार गुना पंचानवे करना पड़ेगा, जो कि महंगा पड़ सकता है, इतना आसान कैलकुलेशन नहीं होगा। ठीक है कि आप इस तीनों को मल्टीप्लाई कर लोगे फिर भी यही आंसर आएगा। तो अब कब इसको यूज़ करना है, कब इसको यूज़ करना है, और भी कई सारे मेथड्स हैं, सारे मेथड्स को मैं आपको बता रहा हूँ कि तीन साल के बाद कितनी होगी भाई, तो बीस प्रतिशत एक साल में, तो बीस प्रतिशत का फ्रैक्शन ले लो, आप कैलकुलेशन से बच जाओगे, जीरो जीरो को काटना नहीं पड़ेगा। तो बीस पंजे सौ, एक बटा पाँच, आपको सारा फ्रैक्शन पिछली क्लास में सिखाया था। तो ये परसेंट इंक्रीज है ना, यानी पाँच से एक बढ़ गया तो कितना हो गया? छः। इसका मतलब है कि पॉपुलेशन अगर हमारा पिछले साल पाँच था, पाँच इकाई था, तो अब कितना हो गया? छः। तो पचास हज़ार का छः बटा पाँच एक साल के बाद होगा। दो साल है तो दो बार गुना कर देंगे, तीन साल है तो तीन बार गुना कर देंगे, या फिर इसका एक ही बार पावर तीन कर देंगे। हम बार बार गुना करने से बचेंगे और पावर तीन कर देंगे। और हमें अगर याद है कि छः का पावर तीन दो सौ सोलह होता है और पाँच का पावर तीन एक सौ पच्चीस होता है। और ये 125 चौके 400 और 100 चौके 400 और 25 चौके 100 यानी 500 ये चार बार में कट गया। तो 400 गुना 216 बड़ा जल्दी आंसर आ सकता है। अब ये आठ, चार दूना आठ सौ और सोलह चौके चौंसठ तो आठ सौ चौंसठ, छियासी हज़ार चार सौ जनसंख्या हो जाएगी तीन साल के बाद, ठीक है। मैं तो यहाँ से ऐसे ब्रेक कर लो कि भाई अगर आपको याद है तो ऐसे कर लो, नहीं याद है तब क्या करोगे, तब इसको थोड़ी देर के लिए इग्नोर करना इसको, ठीक है। और ये हम छः बटा पाँच गुना छः बटा पाँच, क्योंकि जनरली क्यूब नहीं याद होता तब भी हो जाएगा कि पाँच पच्चे पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और एक सौ पच्चीस से पाँच बार में होता है, चार बार में होता है पाँच सौ, तो ये हो गया चार सौ। अब हमें मिल गया है चार सौ गुना छः गुना छः, तो छः और छः का स्क्वायर छत्तीस तो याद ही है ना। अब आप इस तरीके से मल्टीप्लाई कर लोगे तो बात वही आ जाएगी। तो बस कैलकुलेशन का मेथड भी बता रहा हूँ कि आपको कैसे कैसे कैलकुलेशन करना है, कैसे कैलकुलेशन ईजी होगा आपके लिए, और दूसरी चीज़ कि मेथड्स भी बता रहा हूँ। और भी सारे मेथड्स है इसको सॉल्व करने का, लेकिन एक ही क्वेश्चन पे कितना बताऊँ। तो आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है population of a city increased by ten percent in first decade. ध्यान रखना यहाँ डिकेड दिया है, by 20% in next decade, decade means a period of 10 year, and by 25% in further next decade. What is the total population percent increase in these three decades? एक शहर की जनसंख्या पहले दशक, दशक मतलब 10 वर्षों का समय में 10%, अगले दशक में 20 और उसके अगले दशक में 25। तो ये पावर जो करने वाला सिस्टम बता रहा था ना, ये गलत हो जाएगा, मतलब ये नहीं चलेगा क्योंकि हर बार अलग-अलग है। तो अगर हमें सबका परसेंटेज यानी फ्रैक्शन याद है कि ये एक बटा दस है, ये बीस पंजे सौ, ये एक बटा पाँच है और ये पच्चीस चौके सौ, ये एक बटा चार है, और सब में बढ़ रहा है, यहाँ पर भी बढ़ रहा है, हर जगह बढ़ ही रहा है, एक ही बार बढ़ना बोला है, इंक्रीज बोला है, कहीं भी डिक्रीज की बात नहीं है। तो इंक्रीज डिक्रीज कुछ भी चलेगा। तो ये पाँच का हो जाएगा छः, दस का हो जाएगा ग्यारह और ये चार का हो जाएगा पाँच। मैं दोनों तरीके से बता रहा हूँ, एक बार ये देख लीजिए कि इंक्रीज और इनिशियली तो कुछ दिया ही नहीं है, तो नहीं दिया है तो पहले साल फर्स्ट ईयर के लिए दस था तो दस परसेंट बढ़ने का मतलब पॉपुलेशन हो जाएगा ग्यारह, दूसरे वर्ष के लिए पाँच से बढ़ के हो जाएगा छः और तीसरे वर्ष के लिए चार से बढ़ के हो जाएगा पाँच। ठीक है, हमें तीनों का रेशियो मिल जाएगा तो हम पॉपुलेशन इंक्रीज बता सकते हैं। तो इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, दस पंजे पचास, पचास चौके दो सौ और ग्यारह छक्के छियासी या छः पंचे तीस और तीन सौ तीस। अगर पॉपुलेशन दो सौ था और इस तरीके से बढ़ा है तो तीन साल के बाद तीन सौ तीस हो जाएगा। अब इसको काट के रेशियो भी ले सकते थे। मैं एक बार एक फिर से क्वेश्चन पढ़ लूँ।
तो तीनों दशक में कुल जनसंख्या प्रतिशत कितना बढ़ा है, बस यही मैं देखना चाहता था। परसेंटेज इंक्रीज, तो परसेंटेज इंक्रीज चाहिए तो यहाँ से हमारा आंसर क्या हो जाएगा कि जनसंख्या 200 से बढ़ के कितना हो गया है, 300। तो 200 से 300 बढ़ के हो गया है तो 130 बढ़ा है, तो हम क्या करेंगे कि 130 चेक कर लेंगे कि 130 कितना प्रतिशत है किसका, तो 200 का। ठीक है, तो इससे ये गया, इससे ये गया। अब इसका आधा कितना हो जाएगा, दो छक्के बारह और बचा ये दो छक्के बारह एक पैंसठ, यानी पैंसठ प्रतिशत इंक्रीज हुआ है। क्वेश्चन में ऑप्शन नहीं है इसलिए हम इसको आंसर पैंसठ प्रतिशत इंक्रीज। दूसरा तरीका देखिए कि आप इसको काट भी सकते थे, लेकिन ये दस का ग्यारह तो नहीं कटेगा, पाँच का छः नहीं कटेगा, लेकिन इधर से ये पाँच कट जाएगा। मैं लिख लेता हूँ पाँच का छः और चार का पाँच। अगर ये कटता है तो पाँच से पाँच काट दो, दो दूना चार और दो तिया छः, अब तो नहीं कटेगा, तो दस दूना बीस, ग्यारह तिया तैंतीस, बीस का तैंतीस हो गया। तो कैलकुलेशन बस थोड़ा सा छोटा हो जाता है। ये क्या हो गया, दस बढ़ गया, तो दस कितना प्रतिशत है किसका, सॉरी ग्यारह तिया तैंतीस, तेरह बढ़ा है ना, कि तेरह कितना प्रतिशत है बीस का, तो ये दो पंजे दस, तेरह पंजे पैंसठ प्रतिशत। तो काटना भी अलाउ है, डेटा छोटा हो जाएगा। और भी आप कर सकते हैं, माना उस शहर की जनसंख्या let population is equal to hundred, तो अब ये हंड्रेड का पहले साल कितना इंक्रीज होगा। अगर ये बातें आपको समझ में नहीं आ रही हैं, नई चीज़ें बहुत ही अच्छी है और बहुत ही जल्दी आंसर आता है, तो आप ट्रेडिशनली चले जाओ। पहले साल दस परसेंट बढ़ने का मतलब एक सौ दस प्रतिशत बढ़ गया, दूसरे साल बीस प्रतिशत बढ़ने का मतलब वो एक सौ बीस हो गया, और तीसरे साल पच्चीस प्रतिशत बढ़ने का मतलब वो बढ़ के एक सौ पच्चीस हो गया। यहाँ से उड़ा दो कि दो जीरो सौ से सौ गया और इस दो जीरो से दो जीरो गया, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस से हो गया सौ, चार तिया बारह, तीन पंजे कटेगा क्या तैंतीस, ठीक है, तैंतीस गुना पाँच, तीन पंजे पंद्रह के पाँच हासिल एक पंद्रह और सोलह, एक सौ पैंसठ, यानी पॉपुलेशन सौ था बढ़ के हो गया एक सौ पैंसठ, तो कितना इंक्रीज हुआ, तो इंक्रीज एक सौ पैंसठ माइनस सौ यानी पैंसठ, और ये पैंसठ सौ पे हुआ यानी पैंसठ प्रतिशत। तो कई सारे मेथड से एक क्वेश्चन को किया जा सकता है, बस काम हमारा है सीखना कि हम कौन सा जानते हैं और कब कौन सा यूज़ हो जाए। ये ट्रेडिशनल है, ये आपसे कैलकुलेशन कराएगा ही कराएगा। इसमें क्या होगा कि दस, पच्चीस और बीस के जगह पे फ्रैक्शन भी दे, सोलह दो बटा तीन, सत्रह दो बटा सात, बारह एक बटा दो, ऐसा ऐसा फ्रैक्शन आता है, सैंतीस एक बटा दो, तो ये बड़ा जल्दी आंसर कर लेता है। चलो आगे बढ़ते हैं और चीज़ों को और सीखते हैं। The population of Devnagar.
in 2015 was एक one lakh sixty thousand. After one year there was a decrease in population sixteen two by three percent. After that there was an increase in population 12.5%. What was the population of Devnagar in 2007? अब इसको ट्रेडिशनली करना मुश्किल हो जाएगा, मैं लिख दे रहा हूँ कि अब सिक्सटीन टू बाई थ्री को आप कैसे करोगे और फिफ्टीन ट्वेल्व पॉइंट फाइव को कैसे। तो देखो सिक्सटीन टू बाई थ्री मैं यहीं पे लिख दे रहा हूँ, इसका फ्रैक्शन मैंने आपको पिछले क्लास में बताया था वन बाई सिक्स, परसेंटेज भी गया, और ये है ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ट्वेल्व पॉइंट फाइव का भी मैंने आपको फ्रैक्शन बताया हुआ है वन बाई एट, जहाँ तक आपको याद है। इसका फ्रैक्शन क्या होता है वन बाई एट। तो इंक्रीज है ना कि वृद्धि हुई, यानी वन इंक्रीज हुआ तो एट इंक्रीज होकर नाइन हो गया, और यहाँ पर कि कमी आई सिक्सटीन टू पॉइंट थ्री की डिक्रीज है, ये देखो कमी आई है क्वेश्चन ने बोला है। तो आप क्या करेंगे माइनस, तो छः से घट के पाँच हो गया। तो अब अपने मेथड के अकॉर्डिंग क्या करेंगे कि फर्स्ट ईयर क्या हुआ है आठ पॉपुलेशन नौ हो गया है, और सेकंड ईयर क्या हुआ है कि छः का पॉपुलेशन पाँच हो गया है। ओवरऑल क्या इफेक्ट पड़ा, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई से पहले कटता है तो काट भी सकते हो, अभी भी बताया। तो ये थ्री टू जा और ये थ्री थ्री जा, मतलब इधर का कोई भी इधर के किसी को भी काट सकता है। एट टू जा सिक्सटीन और फाइव थ्री जा फिफ्टीन, यानी सोलह की जनसंख्या घट के पंद्रह हो जाएगी। और क्वेश्चन ने यही बोला है कि इंक्रीज से पहले एक लाख साठ हज़ार था, तो सोलह इकाई की वैल्यू होगी ना एक लाख साठ हज़ार, तो एक इकाई की वैल्यू तो ये कट गया दस हज़ार, एक पर चार ज़ीरो यानी दस हज़ार, तो पंद्रह इकाई की वैल्यू तो हम दस हज़ार से गुना कर देंगे, हमारा आंसर हो जाएगा एक लाख पचास हज़ार जनसंख्या अब घट के रह जाएगी। कोई कैलकुलेशन नहीं है यहाँ पर। अब ट्रेडिशनली देखो इसको कैसे करते हैं। लेट पॉपुलेशन, पॉपुलेट नहीं, पॉपुलेशन तो दिया हुआ है एक लाख साठ हज़ार। अब twelve point sorry sixteen two by three percent, तो सोलह दो बटा तीन प्रतिशत को आप क्या कहते हो, देखो सोलह दो बटा तीन प्रतिशत, सोलह तीन अड़तालीस दो पचास, अड़तालीस दो पचास बटा तीन प्रतिशत, तो ठीक है ये बढ़ जाएगा तो एक सौ तो इसमें ऐड करेंगे तो हंड्रेड प्लस पचास बटा तीन, अब ये तीन सौ पचास बटा तीन प्रतिशत, मतलब इसको ब्रेक करना है या फिर मैं आप पर छोड़ता हूँ, आप इस क्वेश्चन को किसी भी मेथड से करो और फाइंड करके देखो, सबसे ईजीएस्ट ये होता है। मतलब मेरा करने का भी मन नहीं कर रहा है कि मैं किसी दूसरे मेथड से इसको करूँ, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, ये बेस्ट वे है इसको सॉल्व करने का। अगला क्वेश्चन है, in a town thirty percent were children, ठीक है, ये तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, मैं तो कहूँगा कि स्टॉप करके आंसर रिप्लाई करो, वीडियो को स्ट-, मतलब स्टॉप नहीं करो, मैं वेट कर रहा हूँ और आप लोग आंसर रिप्लाई करो कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा।
चलो देखते हैं आगे। In a town 30% were children while 40% were man. 40% बच्चे और 45% वयस्क हैं, बच्चे और जबकि 45% पुरुष थे, वयस्क नहीं पुरुष। और कस्बे में 25,000 महिलाएँ थीं, 25,000 महिलाएँ। What is the total number of man and children in the town? तो पुरुषों और बच्चों की कुल संख्या कितनी है? तो हम मान लेते हैं कि उस शहर में 100 लोग हैं या 100% लोग हैं, 100% से अधिक हो नहीं सकते। और इसमें सीधे सीधे बोला कि 30% बच्चे हैं, तो बच्चे गए 30% और 45% पुरुष हैं, तो 45 और 30, 75% लोग तो बच्चे और पुरुष मिलाकर हैं। तो 100 में से 75 हम घटा देंगे तो कितना बचेगा? 25%। और पुरुष, महिला और बच्चे तीन ही की बात है, तो हम नहीं सोचेंगे कि बुजुर्ग हैं कि नहीं, ट्रांसजेंडर हैं कि नहीं, उनको सोचने की ज़रूरत नहीं है। तो ये 25% लोग कौन हैं? पक्का महिलाएँ हैं। और महिलाएँ कितनी थी? 25,000। तो 25% का वैल्यू हम 25,000 रख लेंगे तो 1% का वैल्यू 1,000 हो जाएगा। तो पूछा क्या है? पुरुषों और बच्चों की कुल संख्या, तो कितने? 75% है। तो 75% का वैल्यू कितना हो जाएगा? ये 75 गुना 1000, यानी 75,000 पुरुष और बच्चे मिलाकर उस कस्बे में होंगे, उस टाउन में। बहुत ही सिंपल है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, the population of a town increase from one lakh seventy five thousand to two lakh sixty two thousand five hundred in a decade. The average percentage increase of population per year is, okay, average percentage increase बोला है, तो सबसे पहले आप टोटल परसेंटेज इंक्रीज फाइंड करो और फिर उसको डिवाइड कर दो नंबर ऑफ ईयर से। तो एक चीज़ और देखना है, the population of a town increase this to this in a decade. Decade means एक दशक में, period of 10 year. Decades means period of 10 year, दशक मतलब 10 वर्षों का समूह। तो इसको हमें कैसे सॉल्व करना है? तो 1,75,000 से बढ़कर इतना हो गया, तो इसमें से हम 1,75,000 माइनस कर दें तो 0 0 5, 12 में से 5 गया 7 और ये 15 में से 7 गया 8, ये 87,000 और ये एक में से एक गया 0, 500।
लोग बढ़े हैं इस शहर में एक दशक में, यानी दस वर्ष में। ठीक है, तो अब इसको चेक कर लो कि सतासी हज़ार पाँच सौ कितना प्रतिशत है किसका, एक लाख पचहत्तर हज़ार का। तो इससे हम क्या करें, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल किए हैं और इधर दिख गया कि ट्वेंटी फाइव सेवन जा, ट्वेंटी फाइव फोर जा, सेवन वन जा सेवन बचा वन सेवेंटीन, सेवन टू जा फोर्टीन, थ्री थर्टी फाइव, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। अब one twenty five into four, multiply नहीं करो, वन ट्वेंटी फाइव इंटू फोर ही रख दो। ठीक है, कि इतना परसेंट जनसंख्या बढ़ा है कितने दिन में, दस साल में। तो एक साल में कितना, यानी एवरेज, ये परसेंटेज इंक्रीज हो गया, ये क्या हो गया, परसेंटेज इंक्रीज। तो एवरेज क्या पूछा था, average percentage increase, average percentage increase. तो एवरेज तो वन ईयर का लेते हैं और पॉपुलेशन पर ईयर बोला ही है पर ईयर, तो वन ईयर का ही लेना है। तो दस साल में एक सौ पच्चीस गुना चार, एक बार और इसको चेक भी कर लेते हैं, थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा मुझे। इसको फिर से कट कैंसिल करके देखता हूँ, कैंसिलेशन में मुझे प्रॉब्लम दिख रही है, अभी आप रुक जाओ। Two zero and two zero cancel होगा ना, और यहाँ तो ये है ही, तो ये ट्वेंटी फाइव फोर जा ठीक है और ट्वेंटी फाइव सेवन जा, इट मीन्स सेवेंटी है यहाँ। ठीक है, सेवेंटी को हम सेवन इंटू टेन लिख ले रहे हैं इस जीरो के लिए। अब जो सही था हमारा कि सात एक कम सात और ये बचा कितना सत्रह, तो सात दूना चौदह और तीन सात पंजे पैंतीस, सब कुछ सही था, नीचे बस दस छूट रहा था। कि पहले ही से ही हमारे पास, अच्छा इसको भी काट ही लेते हैं कि पाँच पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और पाँच दूना दस और ये दो दूना चार, पच्चीस दूना पचास, डायरेक्ट ही कर लो तो भाई पचास परसेंट बढ़ा है दस साल में, तो एक साल में कितना, ये और इजी हो गया कि फिफ्टी बाई टेन परसेंट, इसका मतलब है कि फाइव परसेंट इंक्रीज की एवरेज परसेंटेज इंक्रीज कितना हो जाएगा, फाइव परसेंट। ओके, चलो आगे बढ़े, हमारे पास ऑप्शन भी है यहाँ पर फाइव परसेंट। ओके।
एवरेज परसेंटेज इंक्रीज, तो परसेंटेज इंक्रीज फाइंड कर लेंगे और जितना साल है उससे डिवाइड कर। धीरे धीरे और भी क्वेश्चन अच्छे मिलेंगे। जैसे ये देखो, किसी देश की जनसंख्या में प्रत्येक दशक में एक प्रतिशत की गिरावट आ रही है, हर साल एक परसेंट। यदि 2030 में उस देश की अनुमानित जनसंख्या इतना दी गई हो कि 2030 तक इतना हो जाएगी, तो 2000 में देश की जनसंख्या कितनी थी, यानी 2030 आगे 10 साल आगे की बात कर रहा है, तो हम बात करेंगे 10 साल पीछे कितना होगा। तो इसमें हम कैसे फाइंड करें, तो देखिए कि 2030 की जनसंख्या थी इतनी, तो 2000 की कितनी है, तो ये है 2000 और इधर है 2030। तो 2000 में मान लेते हैं कि पॉपुलेशन P था और 2000 में अनुमानित कितना गया है 1940598। थोड़ा सा बड़ा डेटा दिया है, यानी कैलकुलेशन कराना चाहता है। तो P पॉपुलेशन इतना हो जाएगा, घटते हुए हर साल एक प्रतिशत गिर रही है, सॉरी प्रत्येक दशक में। तो ये है मेन इस क्वेश्चन का पॉइंट कि 10 साल में एक प्रतिशत गिर रही है। तो दशक और 2020 से 2030 तक का कितना पीरियड है, 30 वर्षों का है। 30 वर्ष आता कितना है, तो 10 गुना 3 आता है ना, ये 10 साल गुना 3 बराबर 30 साल। तो ऐसे ऐसे तीन दशक मिलेंगे ना हमें। तो बोला है कि तीन दशक के बाद कितनी जनसंख्या होगी और एक दशक में एक प्रतिशत गिरती है। ठीक है, तो सिंपली हम क्या करेंगे कि जो भी जनसंख्या है P, तो P का एक प्रतिशत गिरावट हो रहा है ना, एक प्रतिशत हर साल, ओके, तो एक प्रतिशत गिरेगा तो निन्यानवे प्रतिशत बचेगा। तो हम P का निन्यानवे प्रतिशत और ये तीन साल तक निकाल देंगे तो हमारा जनसंख्या इतना पहुंच जाएगा one nine four zero five nine eight. तो P की वैल्यू कितनी हो जाएगी, one nine four zero five nine eight, ठीक है, into hundred by ninety nine into hundred by ninety nine into hundred by ninety nine. देखो कटने जैसा कुछ भी नहीं मिल रहा है, तो मेन काम यहीं पर है। ठीक है, हम 99 का स्क्वायर तो कर लेंगे 9801, अंठानवे सौ एक, बट 99 का क्यूब कैसे करेंगे, तो 99 का जो क्यूब होगा उसको डबल टाइम, अगर टू टाइम आप करोगे इसका क्यूब यानी, और उसका टू टाइम ये है, या फिर आप धीरे धीरे कटाना, इसको 11 से, फिर 11 से, फिर उसको 11 से, 11 से, 11 से तीन बार कटाना, फिर जो बचे तो थोड़ा सा कैंसिलेशन में आपको तो यहाँ प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, तो यहाँ पर मेहनत करना और आंसर क्या हो जाएगा टू, कितना zero, three three two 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 six zero, one two three four five six.
यानी 20 लाख 2020 में जनसंख्या थी, जबकि घटते घटते कितना हो गई है 2030 में। यानी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ए, की जनसंख्या कितनी थी, 20 लाख। ये पीछे जाने का तरीका हो गया कि हमने P मान दिया और ये इतना, तो P का तीन बार हम एक एक परसेंट गिरा के इसके वैल्यू तो इधर आके उल्टा हो जाए। ओके, चलते हैं आगे। ये देखो, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। In adult population of a city 40% man, 30% women are married. What is the percentage of married adult population if no man marries more than one woman? देखो यहाँ कंडीशन है कि कोई भी इंसान एक से अधिक महिला से शादी नहीं कर सकता। And no woman marriage more than one man, कि कोई महिला भी, ये महिलाओं पर भी लागू होता है कि एक से अधिक विवाह नहीं कर सकते। And there are no widows and widower, और कोई विधवा नहीं है और कोई विधुर नहीं है। ठीक है, तो पूछा क्या है, what is the percentage of married adult population. If married population का परसेंटेज चाहिए तो भी शादी एक महिला एक पुरुष से ही करेगा या एक पुरुष एक महिला से करेगा। तो आइए देखते हैं क्या होगा कि 40% क्या है मैन एंड 30% वुमेन। तो ये 40% मैन जो है ये 30% महिलाओं से शादी किए होंगे। इसका मतलब तो कहीं ये नहीं कि 40 पुरुष 30 महिलाओं से शादी कर लिए या 30 महिलाएँ 40 पुरुषों से शादी कर ली, एक एक महीने एक महीना दो दो पुरुषों से भी शादी कर ली होगी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसका मतलब ये है कि महिला इस शहर में ज़्यादा है, जिसका 30% ही उतना हो जाता है कि पुरुषों के 40% के बराबर ही कर देगी। ओके, क्योंकि जितने महिला होंगे उतने ही पुरुष का शादी होगा, परसेंटेज अलग हो सकता है लेकिन नंबर नहीं। तो इसके लिए हम क्या करें कि 40% और 30% महिलाओं का विवाह हो जाए। तो देखो जितने भी मेल हैं, यानी मेल का 40%, इस लाइन का मतलब ये है कि फीमेल यानी वुमेन्स के 30% के बराबर होंगे। यहाँ से इक्वेट हो जाएगा नंबर ऑफ मेल और नंबर ऑफ फीमेल, यानी नंबर ऑफ मैन और नंबर ऑफ वुमेन। ओके, तो इक्वेट करने के लिए हम क्या करें कि अब यहाँ से ये मल्टीप्लाई है, आदमियों यानी पुरुषों का 40 प्रतिशत, महिलाओं के 30 प्रतिशत के बराबर। ये बात समझ में आई कि नहीं? ये जो कंडीशन दिया है कि कोई भी एक से अधिक शादी नहीं कर सकता, वो महिला हो या पुरुष हो, तो इस केस में हम क्या करेंगे कि हम 40 प्रतिशत ही पुरुषों का विवाह 30 प्रतिशत महिलाओं से कराएंगे। संख्या बराबर होगी लेकिन प्रतिशत अलग हो सकता है। तो यहाँ से परसेंटेज से परसेंटेज कैंसिल हो जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, और ये man divided by women is equal to three by four, यानी उस शहर में अगर तीन पुरुष हैं तो महिलाएं कितनी हैं? चार। तो हम मैन और वुमेन का रेशियो लिख सकते हैं क्या? तीन और चार। कि तीन आदमी है तो चार महिलाएं। अब तीन और चार का हम अगर निकालने चलें तीस परसेंट और चालीस परसेंट, तो छोटा छोटा डेसिमल में आएगा, तो आधा पुरुष का विवाह नहीं होता ना, तो इसलिए हम इसको तीस और इसको चालीस कह सकते हैं। रेशियो है, बात तो सेम ही रहेगी। या फिर हम इसको तीन सौ और इसको चार सौ भी कह सकते हैं, इसको हम तीन सौ और इसको चार सौ भी कह सकते हैं, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो अब मान लिया हमने कि उस शहर में तीन सौ पुरुष और चार सौ महिलाएं हैं, तो कुल मिला के पॉपुलेशन कितना हो जाएगा उस शहर का? उस शहर का पॉपुलेशन हो जाएगा सात सौ। अगर तीस और चालीस मानोगे तो सत्तर, तीन हज़ार, चार हज़ार मान लो, सात हज़ार, जो मन करे वो मान लो। अब यहाँ से चलते हैं इनका ब्याह कराने, कराए ना, मतलब विवाह। तो पुरुष कितने हैं? पुरुषों का चालीस प्रतिशत विवाहित है। चालीस प्रतिशत पुरुषों का विवाह कितने लोगों से कराए हैं? हमने पहले चालीस प्रतिशत निकाल लेते हैं पुरुषों का, तो दस प्रतिशत तीस, तो तीन चौके बारह, एक सौ बीस पुरुषों का विवाह हुआ होगा। किससे? कोई भी एक से अधिक शादी नहीं करना कर सकता। इसका मतलब है कि एक सौ बीस महिलाओं से एक सौ बीस पुरुष विवाह किए हैं। एक सौ बीस पुरुष और एक सौ बीस महिला का विवाह हुआ है। तो एक सौ बीस और एक सौ बीस कितना हो गया कि दो सौ चालीस लोगों का विवाह हुआ है। कि विवाहित जोड़े कितने हुए? एक सौ बीस, एक सौ बीस पुरुषों का, पुरुषों का एक सौ बीस महिलाओं से। और विवाहित लोग कितने हुए? दो सौ चालीस। बोलोगे कि एक सौ बीस कैसे? भाई चेक करके देख लो कि इसका चालीस परसेंट एक सौ बीस ही आएगा। चालीस परसेंट, दस परसेंट चालीस, सॉरी इसका चालीस परसेंट नहीं, तीस परसेंट विवाह हुआ है ना। तीस प्रतिशत महिलाओं ने चालीस प्रतिशत पुरुषों से विवाह किया है, तो इसका तीस प्रतिशत चार दिया एक सौ बीस ही आया। तो हमने तो एक सौ बीस ऐसे ही लिख दिया था, यानी दो सौ चालीस लोग विवाहित हैं, कितने में से? तो सात सौ में से। तो प्रतिशत पूछा था, क्या है?
परसेंटेज ऑफ मैरिड पॉपुलेशन। तो परसेंटेज ऑफ मैरिड पॉपुलेशन कितना होगा? Percentage of married population 240 is what percent of 700। तो इस तरीके, इसीलिए मैं ये चैप्टर ही लेकर आया था कि इस तरीके से क्वेश्चन पॉपुलेशन वाला सारा करा दूँ। सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, बचा कितना थ्री सेवेंटी सेवन, फोर ज़ा twenty eight, two by seven percent, यानी thirty four two by seven percent population are married. हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Thirty four two by seven percent. I hope आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं। मैंने ऐसा ही एक और वीडियो बनाया था, मैं पहले जब यूट्यूब पर नहीं आ रहा था लाइव, तब खासकर यूपीएससी के लिए मैंने वो बनाया था, क्वेश्चन बेस्ड ऑन इलेक्शन, कि वो परसेंटेज का ही क्वेश्चन है, उसमें भी पॉपुलेशन होता है, उसमें भी लोग आते हैं वोटिंग करने के लिए। तो वो भी वीडियो आपको है, आप सर्च कर सकते हैं क्वेश्चन बेस्ड ऑन पॉपुलेशन या percentage question based on population, फिर भी आपको वो सारे वीडियोस मिल जाएंगे। उसमें भी 10-12 टाइप का मैंने जिक्र किया है, एक घंटे का वीडियो होगा, लिंक भी मैं शेयर करा दे रहा हूँ, आप इस लिंक से भी उसको एसेस कर सकते हैं। एक चीज़ और कि आपको इन चीज़ों को अगर जल्दी पढ़ना है, अगले क्वेश्चन पे देख लेते हैं, तो आप हमारा पाथ IAS ACADEMY का एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें maths के बहुत सारे बेसिक Videos यानी बेसिक तरह के एग्ज़ाम्स के लिए हैं कि आप बहुत सारी चीज़ें वहाँ से सीख सकते हो, maths को क्लियर कर सकते हो, maths आप विजुअलाइज कर सकते हो, और मात्र पाँच सौ रुपये में अवेलेबल है। तो आप पाँच सौ रुपये की एक छोटी सी फ़ी देकर आप पैंतालीस पचास Videos ले सकते हो, जिसमें लाइव डाउट सेशंस भी मिलेंगे, नोट्स भी मिलेंगे। तो आप का काफ़ी टाइम बच सकता है। शनिवार को तो मैं जो लेकर आ रहा हूँ ये अलग ही है, ये सारी चीज़ें उस वीडियो में भी नहीं है, तो इसको तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है। ये सारे Videos भी ऐप में मिल जाएंगे और आप वहाँ से जल्दी से अपना कोर्स को कवर अप कर सकते हैं। ओके, तो इसके लिए आप path IAS ACADEMY app download कर लीजिए और लॉगिन करने के बाद आपको कोई भी असुविधा होती है तो पाथ IAS ACADEMY के किसी भी हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। ओके, चलो यहाँ से देखते हैं, सेम क्वेश्चन है बट थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज है। Five upon nine part of population in a village are males. If 30% of the males are married, find the percentage of unmarried females. क्या है percentage of unmarried females?
In the total population if no man marries more than one woman and no woman marries more than one man and there are no widows and widowers. क्या है? Five upon nine part of population. तो आपको फ्रैक्शन समझना होगा फाइव अपॉन नाइन पार्ट का क्या मतलब है। तो फाइव अपॉन नाइन पार्ट का ये मतलब है कि उस शहर का टोटल पॉपुलेशन है नाइन, जिसमें से फाइव पार्ट क्या है? मेल्स। इसमें से मेल्स कितने हैं? फाइव। तो देखो कि अगर हमारे पास टोटल, हमारे पास टोटल नाइन है, जिसमें से मेल यानी पुरुष पाँच आ गए, तो फीमेल्स यानी महिलाएँ कितनी होगी? डेफिनेटली चार। ठीक है, तो हमें मेल और फीमेल का रेशियो मिल जाएगा इस तरीके से। हमें क्या मिल गया? मेल और फीमेल का रेशियो कितना? पाँच अनुपात चार। तो पाँच और चार से कैलकुलेशन थोड़ा टफ हो जाता है। कैलकुलेशन को इजी करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसको 500 इसको 400 रख लें। अब क्या बोला है, thirty percent of male are married, कि 30% इसकी मेल यानी 500 का 30%, 10% 50 तो 30% 150 की 150 पुरुष शादी किए होंगे किससे? डेफिनेटली 150 महिला से। बोलो हाँ, कोई भी एक से अधिक शादी नहीं कर सकता, ना पुरुष ना महिला, कोई विधवा नहीं है, कोई विधुर नहीं। तो 150 लोग 150 महिलाओं से ही शादी करेंगे, करेंगे ना। क्वेश्चन क्या पूछा है कि परसेंटेज ऑफ अनमैरिड फीमेल, ठीक है भाई 400 में से 150 का विवाह हो गया, ये कौन है? मैरिड, मेल्स आर मैरिड, ठीक है, और अनमैरिड कितने हो जाएंगे? 200। कि 250 महिलाएं अनमैरिड है, लेकिन परसेंटेज पूछा है female in the total population, ध्यान रखना। कभी-कभी पूछता है find the percentage of unmarried females सिर्फ रहता तो 250 400 का निकालते हैं, लेकिन टोटल पॉपुलेशन कितना हो जाएगा भाई? टोटल तो इसको 500 400 माने हो तो इसको आपको 900 मानना होगा। तो आपका दो आंसर आता है। यहाँ पर थोड़ा सा होशियार रहने की ज़रूरत है कि 250 कितना प्रतिशत है 900 का 0 0, अब ये मिल गया नौ दूना अट्ठारह, नौ तीन सत्ताईस, नौ दूना अट्ठारह, अठारह दो बीस, सात सत्तर, नौ आठ बहत्तर, लगभग अट्ठाईस प्रतिशत, अट्ठाईस प्रतिशत आप अप्रॉक्स कह सकते हो।
ठीक है, या फिर आप क्या करोगे, नाइन टू ज़ा एटीन और बचा टू ट्वेंटी सेवेंटी, एटीन और सेवन सेवेंटी और नौ सात तिरसठ बचा छः जीरो साठ, फिर नौ आठ बहत्तर, नौ पाँच सात तिरसठ, साठ ही बचा, नौ छक्के चौवन, सॉरी नौ सात तिरसठ, सात बचा ना सत्तर, नौ सात तिरसठ, फिर सात, तो सैंतालीस दशमलव सात सात प्रतिशत भी आप कर सकते हैं। यहाँ भी ऑप्शन नहीं है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, परसेंट इतना प्रतिशत है टोटल पॉपुलेशन में अनमैरिड फीमेल्स। ठीक है, ध्यान से देखना फिर से question, find the percentage of unmarried females in the total population. इसलिए हमने टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड किया। हिंदी में क्या है, एक से अधिक पुरुष विवाह नहीं करते, कि अविवाहित महिलाओं का प्रतिशत ज्ञात किया कुल जनसंख्या में। ठीक है, अगर कुल जनसंख्या नहीं बोला होता, सिर्फ और सिर्फ ये बोला रहता कि अविवाहित महिलाओं का प्रतिशत ज्ञात कीजिए, तो हम इसको 400 से डिवाइड। ओके, चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये क्वेश्चन सेम है, मैंने आपको होमवर्क दिया है कि एक बार आप ट्राई करो और इसके लिए मैंने आंसर भी नॉक कर दिया है, तो आप इसको ज़रूर से ज़रूर सॉल्व। आगे बढ़ते हैं। मे बी मुझे लग रहा है कुछ नेटवर्क इशू है, चलो ये वीडियो रिकॉर्डेड है, ये रिकॉर्ड हो जाएगा, आपको यूट्यूब में फिर से मिलेगा, तो आप आगे भी इसको देखते हैं। There was and decrease of 25% in price of sugar. What percent is consumption? देखो रेट कंजम्पशन का बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है और इसके लिए आप पहले एक रूल लिख लो कि rate into consumption is equal to expenditure, rate into consumption is equal to expenditure. और अगर हम रेट फाइंड करना चाहें तो ये क्या हो जाएगा, एक्सपेंडिचर अपॉन कंजम्पशन। और अगर कंजम्पशन फाइंड करना चाहें तो एक्सपेंडिचर अपॉन रेट। और क्या कह सकते हैं, if expenditures are same then rate is inversely proportional to consumption and consumption is inversely proportional to rate. Okay, इसको हिंदी में क्या कहते हैं, दर गुना खपत बराबर खर्च।
और अगर आपको दर ज्ञात करना है तो क्या कहेंगे, खर्च बटा खपत। और आपको अगर खपत ज्ञात करना है तो खर्च बटा दर। और दोनों हालत में आपको दिख रहा है कि एक्सपेंडिचर यानी खर्च समान है, तो उस परिस्थिति में दर खपत के व्युत्क्रमानुपाती हो जाता है। ठीक है, व्युत्क्रमानुपाती का मतलब क्या है कि अगर हमारे पास रेट है ए इज टू बी, दो तरह के एक आर्टिकल हम सेल कर रहे हैं और दोनों का rate A is to B है, तो अगर हम दोनों के या फिर एक ही का एक बार रेट ए है एक बार बी है, अगर उसका कंजम्पशन का रेशियो करना चाहें तो वो हो जाएगा बी इज टू ए। ठीक है, अगर दो है तो इस कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखकर हम क्वेश्चन को सॉल्व करने। Decrease of 25% in price of sugar, sugar कितना हो गया, 25% गिर गया। तो हम क्या करेंगे, let price of sugar is equal to 100 पर के जी। ठीक है, हमने रेट मान दिया, प्राइस मीन्स रेट 100 पर के जी हमने मान दिया है। तो यहाँ पर एक बार इनिशियल और उसके बाद डिक्रीज हुआ है तो फाइनल, फाइनल मीन्स हम यहाँ पर फाइनल लिख लेंगे और ये फाइनल क्या है, डिक्रीज। तो जो इनिशियल हमारा रेट है उसको हम 100 मान लें, अभी अभी हमने रेट को 100 कहा था, तो फाइनल कितना डिक्रीज हुआ है भाई, तो 25% डिक्रीज हुआ है। तो 25% डिक्रीज के बाद क्या बचेगा, देख लो 25% डिक्रीज में 100 कर दे रहा हूँ, 75 बचेगा, है ना। तो अब ये रेशियो क्या हो जाएगा, फोर इज टू थ्री। आप ये भी ऐसे भी कर सकते थे कि 25% का फ्रैक्शन कितना होता है, वन बाई फोर, इसमें से एक घट गया, डिक्रीज का मतलब घटना होता है, बचा कितना, 3। तो आप डायरेक्ट फोर इज टू थ्री लिख सकते थे कि 4 is initial rate and 3 is decrease rate. Okay, तो अब हमारे पास कंजम्पशन का रेशियो क्या होगा, क्यों, क्योंकि क्वेश्चन ने बोला है कि नो इफेक्ट ऑन एक्सपेंडिचर, इसके खर्च पर कोई प्रभाव ना पड़े। तो जब खर्च पर कोई प्रभाव नहीं देना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, इसको तीन अनुपात चार में बदल देंगे। ठीक है, क्योंकि rate is inversely proportional to consumption. इसको क्या कहते हैं, दर हिंदी में, और इसको क्या कहते हैं, खपत। कि दर खपत का व्युत्क्रमानुपाती होता है, चीज़ें सस्ती होंगी तो उतने ही पैसे में ज़्यादा मिल सकती है, महंगी होगी तो उतने ही पैसे में कम मिल सकती है। तो यहाँ पर देख लो कि rate into consumption is equal to expenditure होता ना, कि दर गुना खपत बराबर खर्च। तो अब इस खर्च को हम क्या कर सकते हैं, चार तिया बारह और चार तिया बारह, खर्च पर कोई असर नहीं पड़ा। तो ये सिर्फ और सिर्फ इनिशियल इन्फॉर्मेशन है जानकारी के लिए, सब में हमें करने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन तो बस ये पूछा है कि खर्च पर कोई प्रभाव नहीं पड़े तो क्या चाहिए, खपत को कितना प्रतिशत कम करें। तो खपत को कम कर दे रहे हैं, तो खपत सॉरी बढ़ाया जाना चाहिए, खपत को कितना प्रतिशत बढ़ाया जाना चाहिए। तो तीन से चार बढ़ रहा है, प्लस वन बढ़ रहा है, वन कहाँ से बढ़ रहा है, तो देख लो एरो का बेस कहाँ है, तीन पर, तो एक कितना प्रतिशत है तीन का, तो thirty three point three three percent increase. ये हमारा एक बार मैंने कॉन्सेप्ट सिखाया, अब धड़ाधड़ प्रैक्टिस करते हैं। क्वेश्चन देखिए कितना करना है, there are increase of twelve point five percent. क्या है इंक्रीज, बस दो चीज़ देखो, price of sugar what percent consumption must be decrease. जब ये इंक्रीज हुआ है तो ये पक्का डिक्रीज होगा family, so that there is no effect. बस दो चीज़ देखो कि यहाँ पर क्या है, नो इफेक्ट और यहाँ पर इंक्रीज। तो 12.5% का fraction one by eight, increase means plus, तो आठ से बढ़कर नौ, यानी हमारा रेट कितना हो गया, इनिशियली आठ, अब नौ, तो हमारा कंजम्पशन कितना हो जाएगा, नौ से घट के आठ, कितना कम हो गया, एक। एक कितना प्रतिशत है किसका, नौ क्या, तो ग्यारह नौ निन्यानवे, एक बटा नौ प्रतिशत की कमी हमारा आंसर। दो मतलब बीस सेकंड कह सकते हैं, बीस सेकंड में आंसर आ सकता है फटाफट। चलो आगे बढ़ते हैं। और ये कुछ भी हो, जैसे इसके पहले वाला भी था कि 25, तो 25 का one by four, four minus one three easily आप कर सकते थे। जैसे और क्वेश्चन देखिए कि चीनी की कीमत में बत्तीस प्रतिशत की वृद्धि हुई, ठीक है, चीनी की कीमत पहले सौ था, बत्तीस प्रतिशत की वृद्धि हो गई, एक सौ बत्तीस प्रतिशत। कीमत मतलब रेट यानी दर। अपने खर्च में बीस प्रतिशत की, सॉरी, एक परिवार ने अपने खर्च में बीस प्रतिशत की वृद्धि की, तो चीनी की नई खपत में प्रतिशत कमी की गणना करें। सुनो, अगर ये परिवार वृद्धि नहीं करता तब क्या होता, तब खर्च यानी खपत यानी कंजम्पशन कितना हो जाता, एक सौ बत्तीस से सौ पर आ जाता। कि अगर सौ रुपये किलो चीनी है, एक सौ बत्तीस रुपये हो गया, और कोई खर्च खपत में, सॉरी खर्च में कोई भी पर, परिवर्तन नहीं होता है, तब पहले एक सौ बत्तीस किलो चीनी ये परिवार खाता था तो अब सौ किलो ही खाएगा, यही होगा। लेकिन परिवर्तन हुआ है ना, कितना, तो बीस प्रतिशत खर्च में वृद्धि की गई है। ट्वेंटी परसेंट क्या किया गया है, एक्सपेंडिचर को इंक्रीज किया गया है। जब ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज किया जाएगा तो बस यही पर क्लू है, नहीं तो ये क्वेश्चन बहुत बड़ा हो जाएगा कि भाई कोई भी परिवार या कोई भी व्यक्ति अपना खपत क्यों बढ़ाता है, सॉरी अपना खर्च क्यों बढ़ाता है, ताकि ज़्यादा खा सके। तो जितना प्रतिशत खर्च बढ़ाएगा उतना प्रतिशत ज़्यादा उसकी खपत भी बढ़ेगी। जैसे सौ रुपये के दस समोसे मिलते हैं, आप दस प्रतिशत और खर्च करना चाहते हो तो सौ का दस प्रतिशत कितना होता है, दस।
तो दस रुपये में और कितना समोसा मिल जाएगा? तो दस प्रतिशत ज़्यादा समोसा मिलेगा। तो दस का दस प्रतिशत एक होता है, तो दस प्रतिशत बढ़ाए तो एक समोसा ज़्यादा मिल गया। क्लियर है? तो दस प्रतिशत ज़्यादा मिला ना, तो बस यहीं पर हम यूज़ कर देंगे कि परिवार ने अपना 20% एक्सपेंडिचर इंक्रीज किया है, लेकिन यह है कंजम्पशन, हम कंजम्पशन की बात कर रहे हैं, हम कंजम्पशन को इंक्रीज कर देंगे 20%, तो कितना हो जाएगा 20, तो प्लस 20 करेंगे तो 120, यानी वह परिवार पहले 132 किलो खाता था तो अब कितना किलो खाएगा? अब 120 किलो ही खाएगा। अभी भी कितना कम खा रहा है? 12 किलो कम खा रहा है। क्वेश्चन ने क्या पूछा है? Calculate the percentage decrease in the new consumption of sugar. तो कितना डिक्रीज है? 12 यूनिट का डिक्रीज है। तो 12 is what percent of 132, क्योंकि 132 से कम होकर 120 पर पहुंचा है और वो भी परिवार ने 20% अपना खर्च बढ़ा भी दिया है, तब 132, तो ये क्या हो जाएगा? 12 बढ़ गया है, तो बारह एकम बारह बचा, फिर बारह एकम बारह, ग्यारह बाट में गया, ग्यारह नौ निन्यानवे, एक बटा ग्यारह प्रतिशत की फिर भी कमी रह जाएगी। क्लियर? एक बटा नौ बटा एक बटा ग्यारह प्रतिशत की कमी। तो ये दो टाइप होते हैं कि परिवार अपने खर्च को ना बढ़ाए तब खपत कितना कम करेगा। दूसरा टाइप कि परिवार रेट बहुत ज़्यादा बढ़ा है लेकिन परिवार खर्च को थोड़ा सा बढ़ाए तब क्या होगा। बस यही दो केसेस हैं। एक केस और आता है, वो देखिए कि due to 20% fall in rate of eggs, 25% अंडों की दर में गिरावट होगी। One can buy two dozen eggs more than before by investing the same amount 200। कि एक आदमी पहले के अपेक्षा दो दर्जन अंडे अधिक खरीद पाता है, जितना अधिक खरीद पाता है, क्या है, दो दर्जन अंडे अधिक खरीद पाता है कितने में, तो दो सौ रुपये में ही, समान राशि दो सौ रुपये। यानी पहले भी वो दो सौ रुपये लेके जाता था, आज भी दो सौ रुपये लेके गया है, तो आज उसको दो दर्जन अंडे अधिक मिले। ठीक, तो पूछा है प्रति दर्जन अंडे की दर क्या थी और अंडे की गिरी हुई कीमत भी ज्ञात करना है। तो गिरी हुई कीमत तो हम तुरंत फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि पहले वो 200 ही ले जाता था और क्या हुआ है कि 25% रेट कम हो गया है, तो 200 का 25% कितना होता है, तो 200 का 25% हो जाएगा वन फोर्थ, तो चार पंजे बीस पचास, यानी पचास रुपया। कि दुकानदार से लड़का बोलेगा कि भाई मैं अंडे ज़्यादा नहीं लेना चाहता हूँ, ये दो दर्जन अंडे पकड़ो और इसके बदले कितना पैसा दोगे ये बता दो। तो क्या कहेगा दुकानदार कि भाई 25% रेट गिरा है तो 200 का 25% ये पचास रुपये ले लो। कि दुकानदार आपको उसके बदले दो दर्जन अंडे ले रहा है और पचास रुपये दे रहा है, यानी पचास रुपये में दो दर्जन, तो एक दर्जन पच्चीस रुपये में, तो गिरी हुई कीमत पच्चीस रुपये। कि पचास रुपये में, पचास रुपये में दो दर्जन अंडे, तो एक दर्जन अंडे पच्चीस रुपये में, ये हमेशा गिरी हुई कीमत कहलाएगी पच्चीस रुपये प्रति दर्जन। लेकिन प्रारंभिक कीमत क्या थी, तो उसके लिए कैलकुलेट करना पड़ेगा फिर से परसेंटेज वाला मेथड, तो profit and Loss पढ़ाऊंगा उसके बाद उसको देखेंगे। दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है, तो हमने क्या देखा, रेट, रेट में गिरावट हुई कितना, पच्चीस प्रतिशत, तो पच्चीस प्रतिशत का फ्रैक्शन क्या होता है, एक बटा चार। गिरावट का मतलब चार से गिर के तीन, तो पहले रेट था चार का, अब रेट हो गया तीन का, तो कंजम्पशन क्या होगा, अगर हम कोई भी पैसे में कटौती नहीं करना चाहते हैं, पहले भी दो सौ ले जा रहे थे, अभी भी दो सौ ही ले जा रहे हैं, तो हमें तीन की जगह चार दर्जन मिलने लगेंगे। पहले तीन दर्जन मिल रहे थे उतने ही पैसे में, अब चार दर्जन मिलेंगे, तो कितना अधिक मिला, एक दर्जन अधिक मिला, यानी एक इकाई अधिक मिला। लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि नहीं दो दर्जन अधिक मिला है, तो दो से हर जगह गुना करा देंगे, तो देखो तीन दूना छः, चार दूना आठ, कि पहले दो सौ रुपये में ही हमें छः दर्जन अंडे मिलते थे, लेकिन अब दो सौ रुपये में ही आठ दर्जन अंडे मिल रहे हैं। ये क्या है, इनिशियल, और ये क्या है, फाइनल। तो हम क्या कह लेंगे कि भाई इनिशियली छः दर्जन अंडों की कीमत थी दो सौ रुपये, तो एक दर्जन अंडा दो सौ बटा छः, और अब एक दर्जन अंडे की, आठ दर्जन अंडे की कीमत है दो सौ रुपये, तो एक दर्जन अंडा दो सौ बटा आठ, तो ये पच्चीस, आठ एकम आठ, पच्चीस अट्ठे दो सौ, यानी पच्चीस रुपये प्रति दर्जन ये फाइनल यानी डिक्रीज, गिरा हुआ रेट है अंडे का। और पहले क्या था, तो दो सौ में छः, तो सौ में तीन, तो एक के लिए तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रति दर्जन, ये आपका आंसर। कि रेट गिरने से पहले तैंतीस रुपये तैंतीस पैसे दर्जन था अंडा, लेकिन रेट गिरने के बाद अंडा क्या हो गया, पच्चीस रुपये दर्जन। तो ये दोनों आपके आंसर हैं। तो ये एक टाइप है, दूसरा टाइप आप खुद करो, यही टाइप है, सेम टाइप है, आप आंसर बताओ क्या है। चीनी की बढ़ी हुई कीमत ड्यू टू twenty percent increase, twenty five percent increase, इस पर ट्वेंटी फाइव प्रतिशत की वृद्धि हुई है, तो पच्चीस प्रतिशत एक बटा चार होता है। पच्चीस प्रतिशत क्या होता है, एक बटा चार, तो ये वृद्धि मतलब प्लस, तो चार और एक पाँच, यानी चार का क्या हो गया पाँच, तो पाँच का क्या हो जाएगा चार। बिना टाइम लॉस किए हम रेशियो तैयार कर लेंगे। इधर समझते हैं इनिशियल, इधर समझते हैं फाइनल है। ओके, एक व्यक्ति दो किलो कम चीनी खरीद पाता है चार सौ रुपये में, यानी पहले भी चार सौ इन्वेस्ट कर रहा था, लेके जा रहा था, अभी भी चार सौ ही लेके गया है। तो ये है हमारा रेट और ये है हमारा कंजम्पशन।
तो उसको दो किलो कम मिल रहा था, लेकिन यहाँ से तो एक यूनिट ही कम मिला है। और ओके, तो हम इसको दो किलो में कन्वर्ट करेंगे तो हम कहेंगे कि वन यूनिट की वैल्यू है टू के जी और ये सही हो इसके लिए क्या करेंगे कि दोनों तरफ हम दो किलो से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जैसे ही दोनों तरफ हम टू के जी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास डेटा क्या मिलेगा कि प्राइस बढ़ने से पहले हमारे हम दस किलो चीनी खाते थे चार सौ रुपये में ही, प्राइस बढ़ने के बाद हम आठ किलो ही चीनी खाएंगे। कितने में? चार सौ रुपये में। तो एक किलो का दाम कितना हो जाएगा? चालीस, और यहाँ से एक किलो का दाम कितना हो जाएगा? आठ पंजे चालीस, पचास। तो क्या कहेंगे कि चीनी प्रति किलोग्राम क्या थी, चीनी की बढ़ी हुई कीमत भी बताएं। What was the rate of sugar per KG, also find the increase price. तो इनिशियल क्या हो जाएगा? फोर्टी पर केजी, और फाइनल क्या हो जाएगा? फिफ्टी पर केजी। सिंपल सा मेथड एक बताया, इसी मेथड से हम बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर ले सकते हैं और आगे भी लेते रहेंगे। So thank you so much हमसे जुड़ने के लिए। मैं एक बार फिर से कह दूं कि हमारा आप PATH APP डाउनलोड कर लीजिए, PATH IAS APP। इसमें आपको maths के वीडियो, maths के बहुत सारे, इनफैक्ट 45 plus videos plus live doubt classes मिलेंगे ओनली 500 रुपीज़ में। आपको वीडियो पसंद आ रहा हो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए PATH IAS ACADEMY को और शेयर तो ज़रूर कीजिए। Thank you so much. मिलते हैं अगले सैटरडे को दो बजे।